पैर में मुझी आना पैर की नसों का ब्रेट सर्क्रेशन रूते जाना रात को सोने के टाइम पे जिनको भी पैर में बहुत गर्द रहता है पिंडली अचिस्ति है रात को एठा ना जाना नसों का ब्लॉकिस सब को खुलने के लिए एक घर बैटे ही इलाज है जो आपको किसी के पास जाने का ज़रूत नहीं है किसी के पास जाने का जरूत नहीं है आप घर बैटे ही अपना इलाज खुद कर सकते हैं बिना किसी दवाई के और यह बहुत ही कारदर और हमारे सेंटर पे बहुत सारे लोगों को इस चीज का फाइदा हुआ है इसके लिए हम विडियो और पेन के लिए भी कर सकते हैं पॉन पकड़ते हैं या सब्जी कड़ करती है जो मेला है उनके मूगी आजाना है वो साब समस्याओ का इलाज सिर्फ छोट असा सिर्फ पास उनट चौबेस हेंटे में आपको सिर्फ पास उनट अपने शरीर को देना है एक पैर की सब्सक्रीका उपर से नीचे येला कि ये एक इक तीन ओंगल कम में गैप रखते हुए इसको बाँधना है इनको निंविट जैफ में हैं जिनको पारलाइस हो गया है नसे बलॉग हो गई है यह सूजन अती है 7rd रहती है यह सॉेलिन रहती इस चीज से आपको तुरुल्ट रिलीफ मिलने वाला है। किनको नीमी को नी को उपर और नीचे बीच में नहीं लगाना है इस चीज सा हमें खास दोर पर ध्यान लखना है। इसको कवर कटे हो। अब आप इस धागे को पैर तक यहां तक कवर करेंगे नीचे पैर के मुझे से अखे पूरा पैर कवर करेंगे और इस क्रिया को पांश में तक आपको ऐसे करेंगे जिनको नीचे उनको बहुत पीछे मी ही लेके जाना है उपर की तरफ जादा उठाने का कोशिश करना यह सेंख लिए आप को सक पांश में टक ऐसे पैसे जादा होना ले ना पांश में गव्त यही सेंख में आप पे बहु है सकते हैं जिनको भालत का प्लूप है कि कम से कम पांच दिन कर तो आपको वान भी आपको कम से कम करना है हाथ में ऐसे हाथ में ऐसे अर्थराइटिस वालों के लिए बहुत कारगर है हाथ को बंद करते हुए जिगजग करते हुए अपनी फिंगर को हमें कवर करने है कि इसके महिला को हाथ में आटा लगाने के टाइम सबजी काट करने के टाइम तक लीव रहता है और इसको बहुँट काइड रख निए जैसे हमने पैर का रहा था वैसे ही हाथ का भी रखेंगे इनको कंजे में बहुत दर्ध रहता है इसको यहां कब आपको कबस करना है अब हाथ की उंगलियों को खोलते हुए और फिर बंद करते हुए इसके लिए पांच मिनट आपको लगातार करते रहना है दो मिनट ऐसे दो मिनट उपर से नीचे आपके नसों को फूरी तरह से खोल देगा इसके लिए आपको किसी डॉक्टर के पार साने की जरौत नहीं है इसके लिए और जिन लोगों को समझ में नहीं आ रहा है या ना आया हो विट्यों देख से बाद वो हमें कॉंटेक कर सकते हैं यह मलाइका शोरूम के पीछे जो गार्टन है यह हमारे यह आपर सेंटर है आप जब इच आना चाहे आ सकते हैं मौर्णिक सुबर 6 बजे से रहता है 10 बजे कर आप्टर नून साड़े 12 बजे इबनिंग 4-6 इबनिगा शोरूम के पीछे है एपियों अपार्टमेंट का गार्टन है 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 एपियों अपार्टमेंट गार्टन इसका नाम है और यह सेंटर में आप कभी दी आ सकते हैं थाइक यह अब लिए